है गाइस वेलकम बेक टू माई यूटूब चैनल हार्शियर मोटर जीप आज आपको जो मेरे थमनेल से पता चल गया होगा कि मैं आपके लिए क्या लेकर आ रहा हूं जो कि आपको पता कि वरक्शप होता है वो इस तरह का होता है कि जहां पे गाड़ियां रेडी होती है जो इसकी सचाई है कैसे गाड़ी रेडी होती है और जे फास्ट वाल हम मिल्टरी की चैसी परशेज करती है और इसके बाद इसका कमानी का काम करवाते हैं और डिप्रेशन का काम करवाकर जो कि ब्रेक और पुरा डिप्रेशन वेरा का काम करवाकर गाड़ी को रेडी करते हैं और उसके बाद जो वर्क होता है गाड़ी का वो होता है वोडी वर्क जो कि जो हमारे गाड़ियां रेडी हो रही है जो कि वोडी गाड़ियों का बना पड़ा है कुछ चैसी रेडी हो रही है हमारी जो कि गाड़ियों के उड़ रा चुकी है और उसके बाद गाड़ी होता है फ्रेंट्स फिटिंग वोडी के उपर चैसी फिटिंग होता है गाईस जो कि इस टैप का लुक आयता है जो कि fitting zhokar जो कि जैसा आपको एंगरवट ग्रील चाहिए ज़ियसा भी आपको ग्रील चाहिए जैसा भी आपको और जाये जैसा भी आपको चाहिए वैसा ही हम आपके रैडी करते है जो कि वोड़ी होता है जो कि आल असेसरी नहीं होता है आउनलीन गाड़े में इंजन एंड चैसीज जो कि मिल्टरी का होता है वो पर चेज करके लगाते हैं और उसके बाद जो भी असेसरी होता है वो सारा हम खुद हमारे वर्कशोप में रेडी होता है गाईस जो कि अभी जे वोडी वर्क हो गया है इसके बार इसका गाड़ी का होता है डेंटिंग का काम जो कि आपको अभी जे गाड़ी हमारी फिटिंग होके डेंटिंग हो रहा है जे गाड़ी अभी हमारा डेंटिंग हो रहा है साइडों में डेंटिंग हो चुका है पैंट प्याहजर है जो कि इस वे पहले प्राइमर कोटिंग होता है और इसके वार канал है प्रडिंग होती है जो भी होता है सैस्ते हैं फि्टिंग खुता और उसके वाहर गाड़ी में हम्हे ठथे इंचन जो शीज़िए अप को है गाइस जो कि अभी आप देख रहे हैं जो कि मारा इंजन री कंडिशनर हो रहे हैं जो कि मारे वर्क्षोप में रेडी हो रहे हैं जे तीन गाड़ियों के इंजन है जे अभी गाड़ी का मारा इंजन फिटिंग हो रहा है गाड़ी में कैसा गाड़ी में इंजन कवर को आपको मैं आगे वीडियो में पूरा डिटेल दे रहा हूं गाइस इस वीडियो के साथ आप एंड तक बने दें पूरे डिटेल में लेका मोडीफाइड जिप कैसे बनती है गाइस कुछ देख रहा है अभी जिप पूरा री कंडिशन होना है पूरा पेंट ओना हो चुका है कि आपको मिल्ट्री की सीट्स चाहिए जैसा भी आपको सीट्स चाहिए जैसा आपको गाड़ी में चाहिए बैसे हम आपके लिए रेडी करके देते हैं गाइज और जब पियंट होने के बाद असेसरी फिटिंग हो या डी में तो इस ट्रयप का लुकिंग आजयता है जो सीट्स बन जाती है आपको जय को शे china आपको शेये सीट्स में की ओड डिजाइन चाहिए हैं अट लातनि की आपको चाहिए जैसा भी आपको चाहिए वैसा ही क monuments of setいき nerd in general meaning गाडी का जो असेस्री फेटिंग उने के बार गाडी का कुछ ऐसा लूकिंग हो जाता है हुदो की बेटरी होता है टाटा के नंग्वेटरी होता है गाइस ड्यक स्लTake न्यू रहता है लग गाडी हो में और उसके बाद आपको जैसा राउंड ग्रिल चाहिए, स्क्वेर ग्रिल चाहिए, जैसा गाड़ी आपको चाहिए, बैसा रेडी हो जातेगा है, जे गाड़ी पुरा कम्प्लीट है, अब इसमें अगर आपको ट्रायर का फेटिंग होना बाकिए है, जो की कस्टमर का चोई सा बैसे ही होगा, जैसा रूप आपको चाहिए, वो आपको पुरा कम्प्लीट मिल जाएगा, जे मैड फनिशिंग में गाड़ी है, गाइस, और जो की कमानी का वर्कस, वो सारा हमारे वर्क्शब में होता है, गाइस, आज तो संडे था, इसलिए कोई हमारे मेकानिक आए नहीं है, जल्दी आपके लिए लेकर आओंगा अपने वर्क्शोब, अपने शोरूम का वीडियो, जो की हर्जियान मोटर, ओके गाइस, अब इजाज़त रता हूँ, आप मेरे चैनल को जाला स्ब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, तो सान आने वाले वीडियो अप्डेट देखने के लिए, मेरे को फेस्बूक और इस्टाग्राम पर फोलो करें गाइस, ओके गाइस, जो की मेरे आपको पता है, हर्जियान मोटर, आप मेरे को फोलो करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ओके गाइस, जाहिए जाहिए ने दरी, खुश रहें, सलामत रहें रहें लोलो करें, इसलिवाई वեղ तो कoqu मेरे लिए करें ते सब्सक्प्राइब का लिएख। झाल झाल